Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Laptop से किसी को भी mail kaise karen. अगर आप अपने ऑफिस में किसी वर्कर को mail करना चाहते हैं या अपने फ्रेंड को कोई mail करना चाहते हैं तो कैसे आप कर सकते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूं। बहुत ही ईजी है mail करना। तो आपको सबसे पहले अपने Laptop को ओपन कर लेना है और इंटरनेट कनेक्ट कर लेना है। ओके, इसके बाद आपको कोई सा भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो यहाँ से मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। तो जब आप क्रोम ब्राउज़र में आएंगे तो यहाँ पर आपको सर्च करना है gmail लॉगिन। gmail लॉगिन आप सर्च कर लीजिए। फिर आपको सबसे पहला वेबसाइट मिलेगा gmail का, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे आप ओपन करेंगे तो हो सकता है आपसे साइन इन करने को बोले, तो अगर आपने साइन इन नहीं किया होगा तो अपना email आईडी साइन इन कर लीजिएगा, email आईडी और पासवर्ड डाल के। अब मेल भेजने के लिए क्या करना है, यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंपोज का, यहाँ पेंसिल जैसा आइकन है, इस पर क्लिक कीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक बॉक्स जैसा ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए बॉक्स ओपन होकर आ चुका है। अब यहाँ पर पहले टू लिखा हुआ है, तो टू में आपको वो email आईडी डालना है जिसको आप मेल भेजना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं email आईडी डाल देता हूँ। email आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है सब्जेक्ट, कि आप जो मेल भेज रहे हैं उसका सब्जेक्ट क्या है, वो किस बारे में है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टेस्ट। ओके, मैं अभी टेस्टिंग कर रहा हूँ। अब यहाँ पर आपको नीचे तीसरा जो कॉलम मिलता है इसमें आपको अपने मैसेज को लिखना है। तो यहाँ पर आप जो भी मैसेज लिखना चाहते हैं वो लिख दीजिए। यहाँ पर मैं हेलो लिख देता हूँ और कुछ भी लिख देता हूँ। ओके, जो भी आपको लिखना है वो आप यहाँ पर लिख दीजिए। और अगर आप कोई फाइल अटैच करना चाहते हैं तो यहाँ देखिए आपको अटैचमेंट का एक ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर मैं जूम कर देता हूँ, ये देखिए पिन जैसा है, अटैच फाइल नाम है इसका। इस पर आप क्लिक कीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके कंप्यूटर के सारे फोल्डर और फाइल्स वगैरह यहाँ पर आ जाएंगे। तो जो आपको यहाँ पर फाइल अटैच करना है उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ से मैं इस फोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ ओपन पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर ये फ़ोटो अटैच हो जाएगा। तो देखिए फ़ोटो अटैच हो गया है। इसमें इमोजी वगैरह भी डाल सकते हैं। ओके, अब जब आप अपना email यहाँ पर लिख लेते हैं, इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सेंड का। अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ डिलीट का भी आइकन है, यहाँ से आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। और अगर आप इसको सेंड करना चाहते हैं तो यहाँ देखिए सेंड का ऑप्शन है, सेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। अब देखिए यहाँ पर ये सेंड हो रहा है। अब मैसेज सेंड दिखा रहा है, यानी कि आपका जो मेल है वो सेंड हो चुका है। अब कैसे पता करें कि मेल सेंड हुआ या नहीं, तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेंड का। यहाँ देखिए सेंड लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कीजिए। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके वो सारे मेल आ जाएंगे जो आपने सेंड किया होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी अभी मैंने मेल भेजा है, तो ये मैंने अभी अभी भेजा है और ये सेंड भी हो चुका है। तो इस प्रकार से आप अपने Laptop से किसी को भी मेल भेज सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।